नमश्कार पलपल में आपका हार्दिक स्वागत है। किसान खेती करने के लिए कितने कुछ रास्ते खोता है। वहीं हम आपको बता दे कि किसान वनमंदोरी के अंदर किस तरह से बिना और कम पानी की खेती से उन्होंने किस तरह से खेती किया है? देखिए। बड़ा फाइदा मिलता है एक कमेस में जो पाजी तो पाणी है वो बचत होती है आद्धा पाणी लग बग और दूसरा जब फस्याइब भड़ी हो जाती है तो इसमें क्या होता है कि यह फल के वजन से फस्याइब गिज़ जाती है हमारी और में काफी नुक्सान उठाना पड़ता है और उसका कोई इलाज नहीं हो पाता है बार में दूसरा ये जो आसिप शरीफ का फार्मूला है कि पानी को थोड़ा पोदे से दूर रखें पोदे के तरफ शिरफ नमी जानी चाहिए ना कि उसके पास पानी लगना चाहिए ताकि उसको जो जमीन से पोशन उसको मिलना है वो से रूप इसके फार्मूला भी इसमें लागू होता है ये देखिए आप ये पोदे से दूरी रहेगा पढ़ी उसके तरफ शिरफ नमी जाएगी तो इसके ये दो तिन काफी फायदे हैं हमारे तरफ तो काफी किसान भाई लागत में कमियास के दन्यवान